Hello everyone, welcome back to indianmomgallary। और यहाँ पे तैयारी हो रही है आज एक स्वीट डिश की, और मैं यहाँ पे बना रही हूँ बेसन की बर्फ़ी। और काफ़ी आसान तरीका है और बहुत ही क्विकली बन जाती है, ओनली फॉर ट्वेंटी मिनट्स में। अगर आपके घर पे गेस्ट आने वाले हो और आपको कुछ मतलब गेस्ट आने वाले हो या फिर आपको कुछ मीठा तुरंत बना के खाना हो, वो भी घर का, तो ये रेसिपी आप बना के जो है तुरंत खा सकते हो। तो यहाँ पे मैंने पहले तो जो है शुगर सिरप बना दिया था और अभी मैंने जो है यहाँ पे घी के अंदर बेसन डाला। जितना आप घी लोगे उतना ही आपको बेसन लेना है। घी थोड़ा कम होगा तो भी चलेगा, लेकिन बेसन जो है आपको उससे थोड़ा ज़्यादा ही लेना है, उस तरह का है ये मेज़रमेंट। और नॉन स्टिक में ही आप उसको बनाएं ताकि जो है बेसन जो है जल्दी से चिपके ना। तो इस तरह से जो है पाँच से दस मिनट तक उसको लगातार ऐसे ही कर घुमाते रहना है यहाँ पे। और जो है उसका कलर जो है चेंज होने लगेगा। ये देखो इसका कलर चेंज हो गया पाँच से दस मिनट के अंदर। लो से मीडियम फ्लेम में आपको बनाना है और तुरंत ही जो है आपको ये सिरप डाल देना है। और ये देखो जाली जाली ऐसे बनने लगेगी, स्टार्ट हो जाएगी यहाँ पे। और देखो कलर भी एकदम चेंज हो गया है यहाँ पे और खुशबू भी जो है आने लगती है। और ये देखो लास्ट में पूरा घी और वो सब भी इसके अंदर ना आपको घी छूटने का और वो सब जो है नहीं दिखेगा घी छुट छूटा हुआ। और चिपके ना, जब तक ये पैन में चिपके ना तब तक आपको आप उसको ऐसे बना सकते हो। और लास्ट में जो है मैंने थाली जो मतलब ये डिश ऑयल ग्रीस करके रखी थी उसी के अंदर डाल के ये पूरा और थोड़ा सा ठंडा हो देना होना पड़ता है उसको, मतलब होने देना पड़ता है इसको। और बाद में जो है मैंने बादाम और काजू और वो सब काट के इसके ऊपर जो है ऐसे डाल के थोड़ा सा प्रेस कर दिया है। रूम टेम्परेचर पे आने के बाद उसको आप फ्रिज में डाल सकते हो उसको ठंडा करने के लिए, और बाद में जो है उसके पीसेस कर सकते हो। तो यहाँ पे बहुत ही बढ़िया मेरी जो है बेसन की बर्फ़ी बन के रेडी हो गई है। और यहाँ पे जो है शाम का वक्त था, मैंने बेसन की बर्फ़ी जो है सुबह में बनाई थी और ये शाम का वक्त था, शाम शाम हो गई थी यहाँ पे। और यहाँ पे हमारे घर पे गेस्ट आए हुए थे और उनके लिए जो है मच्छी की प्रिपरेशन हो रही है। यहाँ पे बेसन की बर्फ़ी देखो, ये बन के रेडी हो गई है और हमने खा भी ली है। और यहाँ पे जो है मच्छी जो थी फ़िश उसका नाम कुछ अच्छा ही था, उसका नाम मोदल या मदाल का उस तरह का नाम था और बहुत ही महँगी मिलती है ये फ़िश और खाने में एकदम मीठी और एकदम वो मैं तो नहीं खाती लेकिन खाने वाले जो लोग थे वो बता रहे थे। ये रेडीमेड घर पे ही बनाया था मसाला जो रहता है ना वो ग्रीन वो हल्दी जो बोलते हैं, हमारे यहाँ आंबा हळदर बोलते हैं उसको गुजराती में तो उसी को डाल के फिर ज़्यादा अदरक, लहसुन और वो सब सारा गरम मसाला और वो सब डाल के ही बनाया था घर पे ही। और उसको रहने दिया था एक से दो घंटे तक मैरिनेट करने के लिए मसाला लगाने के बाद ये फ़ीस के ऊपर। और ये देखो, ये पतीली हमारे घर पे नहीं है ऐसी, वो जो हमारे सामने वाली दीदी है वो ही बनाने के लिए आई थी क्योंकि हमें नहीं आता ये बनाना। और वो ही घर से लेके आए थे ये। और काफ़ी मोटी वाली पतीली थी और काफ़ी हैवी थी, पाँच से छः किलो तो वज़न होगा ही ये पतीली का। और ये फ़ीस जो है वन के जी फ़ीस थी और बहुत ही बढ़िया और बहुत ही टेस्टी बनी थी, बहुत बढ़िया बनाई थी ये दीदी ने। और ये देखो ऐसे हिला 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 के उसको अच्छी तरह से, ये मैंने बताया था आपको पहले भी जो है हमारे दक्षिण गुजरात में जो है फ़ीस जो है इसी तरह के बर्तन में बनाए जाते हैं क्योंकि ये फ्लैट होते हैं ना तो अच्छे से उनको जो है पकने में जो है अच्छे से आसानी होती है, ऐसे फिराने में आसानी होती है। आप कढ़ाई में लोगे तो एक ही जो है वो अच्छे से पक नहीं पाएगा और उस तरह का रहता है। और यहाँ पे इमली का पानी यहाँ पे डाल रहे हैं, जो खट्टी वाली इमली होती है ना, इमली में भी दो दो तरह के प्रकार आते हैं, जैसे कि मीठी वाली और खट्टी वाली। तो ये खट्टी वाली इमली है, हमारे घर पे खट्टी वाली इमली थी, तो बस उसी का जो है पानी डाल के वो सिर्फ इसी पानी में जो है बहुत बढ़िया तरीके से पाँच से दस मिनट तक उसको पकाएंगे। और कोई भी लहसुन मतलब लहसुन अदरक वो तो सब डाला ही था, लेकिन जो है प्याज टमाटर वो सब कुछ भी नहीं डाला था। और ये हमारी जो है फ़िश बन के रेडी हो गई है। सब खाना खाने के लिए अब बैठ जाएंगे, वो सब तो मैं अभी नहीं दिखाऊंगी आपको। और दोस्तों ये है नेक्स्ट मॉर्निंग का। और यहाँ पे जो है मेरी मम्मा नहीं थी, गांव में गई थी, तो उसी दिन जो है मेरे दादा जो है उनका श्राद्ध था, तो मैं नहा ली हूँ अच्छे से और नए कपड़े पहन लिए हैं मैंने। <laughs> मतलब ऐसा रूल्स तो नहीं है कि आपको अच्छे ही कपड़े मतलब नए कपड़े पहनने पड़ते हैं, वो रूल्स तो नहीं है, लेकिन जो है मैंने मन से ही यहाँ पे मैंने नए कपड़े पहने हैं। और यहाँ पे मैं आज श्राद्ध बनाने वाली हूँ, जो कि दाल चावल फिर सब्जी और पूरी, फिर जो है हलवा, जो सब आपको आपको लगे कि ये बनाना <laughs> चाहिए तो आप बना सकते हो, जैसे कि पकोड़े और खीर और वो सब। तो बारिश जो है ना बहुत तेज़ हो रही थी बाहर और काफ़ी अंधेरा लग रहा था और लाइट भी मैंने चालू कर दी है। तो यहाँ पे मैंने टिंडे की सब्ज़ी, टिंडे और आलू की सब्ज़ी बनाई थी और उसी की तैयारियाँ हो रही है। सुबह का टाइम था, मैं साढ़े छः या सात बजे के आसपास उठ गई थी और तुरंत ही लग गई थी काम में और जैनम भी ऊपर सोया हुआ था। और यहाँ पे जो है मेरा भाई भी I L T S का क्लास करता है तो वो भी नवसारी जाने के लिए जो है उठ गया था जल्दी से। और यहाँ पे जो है एक तरफ़ तीनों के तीनों गैस जो है <laughs> चालू कर दिए थे मैंने। एक तरफ़ जो है पानी नहाने के लिए रखा था क्योंकि ठंडे पानी से नहीं नहा सकते। यहाँ पे बहुत बहुत तेज़ बारिश हो रही थी तो जो है पूरा एटमॉस्फेयर ठंडा ठंडा हो गया था। और सब्ज़ी यहाँ पे मैं बना रही हूँ, साथ में जो है मैंने दाल रख दी है अरहर की दाल उसको उबालने के लिए और सब्ज़ी बन रही है अभी। तो ये श्राद्ध का खाना जो रहता है ना तो वो आपको चखे बिना ही खा मतलब चखे बिना ही बनाना पड़ता है। आप ये सब्ज़ी कैसी इसके अंदर नमक डाला है कि नहीं डाला मैंने, या फिर मिर्च कितनी कम हुई या ज़्यादा, इस तरह से आप चख नहीं सकते। तो श्राद्ध का खाना आपको चखे बिना ही बनाना पड़ता है, जैसा भी बना हो आपको वही भोग चढ़ा चढ़ाना पड़ता है। तो जो भी जो है रहता है ना, ऐसे कोई भी ओकेशन पे या वो सब तो ऐसे व्रत वाले खाने और वो सब रहते हैं रसोई तो आपको कोई भी रसोई ऐसे आप चख नहीं पाते। लेकिन जो है हम चख चख के बनाते हैं ना वो रसोई और हम बिना चखे बनाते हैं वो रसोई बहुत ही टेस्टी बनती है। उस रसोई से ज़्यादा ये वाली रसोई बहुत ही टेस्टी बनती है क्योंकि आशीर्वाद रहता है ना भगवान का तो इस तरह से ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो यहाँ पे मैं जो है पूरियाँ बनाऊँगी, वो मसाला वाली पूरियाँ, और ये पूरियाँ तो मैंने आपको बहुत बार दिखाई है मसाला वाली पूरियाँ कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने दाल का जो है कुकर बंद कर दिया था, यहाँ पे मेरा आटा भी गूंद के रेडी कर दिया है मैंने, और अभी तक जो है मेरी ये सब्ज़ी बन के रेडी नहीं हुई है। मुझे ये टिंडे की सब्ज़ी ना बहुत ही वो जमेले वाली लगती है क्योंकि ना कि सारा काम आपका ख़त्म हो जाए, लेकिन टिंडे की सब्ज़ी और भिंडी की सब्ज़ी, ये दोनों सब्ज़ी जो है बन के रेडी नहीं होती। तो मैंने उस जो ढक्कन लगाया था उसके ऊपर भी जो है पानी डाला था और लेकिन वो हो ही नहीं रही थी अच्छे से। और जो है आ, मैंने स्टार्टिंग में ही सारे मसाले नहीं डाले थे क्योंकि जल जाता है ना पूरा मसाला और बहुत टाइम लगता है, तो उतने में तो बहुत सारे मसाले जो हम डालते हैं वो सारे जल जाते हैं। तो फिर से ढक्कन लगा दिया है मैंने उसके कढ़ाई के ऊपर। और यहाँ पे मैं जो है दाल की तैयारियाँ अभी कर रही हूँ, दाल के दाल में तड़का लगाने की तैयारी, तो मसाला और वो सब इसमें डाल के फिर उसको घुमा दूँगी अच्छे से और बाद में जो है उसमें तड़का लगा के रेडी कर दूँगी।
मुझे ना ज़्यादातर से दाल ऐसे ही जो है ऊपर से जो फ्राई करते हैं मतलब जो तड़का लगाते हैं वो वाली दाल इतनी पसंद नहीं आती मुझे। <laughs> डायरेक्ट ऐसे ही वाली ही दाल पसंद आती है, जैसे पतीली में जो है तेल और वो सब डाल के, क्योंकि पहले से ऐसे ही हमने खाई है और पहले से ही ऐसे ही हमने बनाई है। तो इसमें मेरा माप अच्छी तरह से रहता है और हम जो कुकर में जैसे डाल, डालते हैं ना वो तड़का वाला तो उसमें मुझे इतना अच्छा आइडिया नहीं आ पाता कि इसके अंदर पा, पानी कितना जाएगा और कितना नहीं। तो यहाँ पे जो है दाल भी हो रही है, लेकिन जो है अभी भी मेरी सब्ज़ी रेडी नहीं हुई है और साथ में यहाँ पे मैंने चावल भी रख दिए हैं बनाने के लिए और दाल भी मेरी ऑलमोस्ट अभी रेडी हो गई है और जो है ये तीनों के तीनों गैस स्टार्ट है ही अभी और यहाँ पे जो है दाल भी बनने वाली है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं जो है सूजी रहती है उसका ही हलवा जो नॉर्मली हम बनाते हैं वही अभी मैं बना रही हूँ। और ये नाप के ही बनाया मैंने क्योंकि हमारे घर पे ना कोई मीठा इतना खाता नहीं है, जैनम भी नहीं खाता और मेरे पापा और भैया मुझे भी इतना पसंद नहीं है। तो थोड़ा ही हलवा जैसे सकन बोलते हैं ना तो उतना ही बनाया था, ज़्यादा नहीं बनाया था। तो वही मैं अभी हलवा बना रही हूँ सूजी का।
तो यहाँ पे मेरे सूजी का हलवा जो है बनके रेडी हो गया है। और यहाँ पे अभी जो है पूरियाँ भी मैंने बेल दी है साथ में ही और जो है तेल भी मैंने रख दिया है गैस के ऊपर। और एक छोटा सा कड़ा <laughs> मुझे कढ़ाई मिली छोटी सी ही, क्योंकि सारी कढ़ाई जो है बर्तन जो घिसने में जो है डाल दी है, क्योंकि अभी रात के बर्तन जो है <coughs> ऐसे ही है। तो ये छोटी वाली इस कढ़ाई में ना हम जैनम जब छोटा था ना तब इसमें ही जो है गेहूँ का आटा रहता है ना उसका जो है हलवा बनाते थे हम जैनम के लिए, मेरी मम्मा बनाती थी। तो उसी वजह से ये छोटा वाला जो है कढ़ाई मेरी मम्मी उस उसके लिए स्पेशल लेके आई थी। तो इसके <laughs> अंदर अभी एक एक पूरियाँ मैं तल के जो है बना रही हूँ अभी। और जो है पूरा श्राद्ध का जो खाना आज जो है रेडी हो गया है मेरा। और अभी मेरे पापा आएंगे और वो अभी जाएंगे सब लेके।
I find it so hard being addicted to your love. I find it so hard being addicted to your touch. I find it so hard.
तो यहाँ पे इस रात के खाने में जो है दो दो एक ऊपर टेरेस के ऊपर रखते हैं और एक जो है कुत्ते को डालते हैं और गाय को और उस तरह से। तो यहाँ पे दाल चावल सब्जी पूरी फिर हलवा और चाय भी जो है हम डालते हैं पहले से ही, तो चाय भी रखी है। और ये सब जो है थोड़ा थोड़ा ही रखते हैं हम, ज़्यादा नहीं रखते। और वो सब जो है मेरे पापा भी हेल्प कर रहे हैं अभी। और बहुत ही अच्छा जो है खाना बना था आज। और बहुत रेड मतलब आज तो टाइम भी कहाँ मतलब दस कहाँ बज गए मुझे पता ही नहीं चला। तो दोस्तों आज का व्लॉग मेरा यहीं तक का था। आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना। आप लोग कोई कमेंट ही नहीं करते मुझे। और लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को, और सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।